नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का Rpsc exams YouTube channel पर। साथियों, आज के इस वीडियो में अपन अभिसारी चिंतन तथा अपसारी चिंतन के बारे में डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। ये जो चिंतन है दोनों के दोनों किसके द्वारा दिए गए हैं, ये शब्द किसके द्वारा दिए गए हैं और ये सृजनात्मकता से किस प्रकार से संबंधित हैं, ये भी अपन आज जो है वो डिटेल से जानेंगे। साथियों, सृजनात्मकता के लिए अपसारी चिंतन क्यों आवश्यक है, अभिसारी चिंतन जो है वो प्रतिभाशाली बालक के लिए क्यों आवश्यक है, ये सारी चीज़ें अपन आज देखेंगे। चलिए शुरू कर लेते हैं आज का अपना वीडियो। और सबसे पहले अपन बात करेंगे अभिसारी चिंतन और अपसारी चिंतन के बारे में। देखिए, अभिसारी चिंतन को convergent thinking भी बोलते हैं और अपसारी चिंतन यानी पार्श्व चिंतन को Divergent thinking भी बोलते हैं, या आउट ऑफ द बॉक्स, ठीक, out of the box thinking भी बोला जाता है अपसारी चिंतन को। तो थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है कि Divergent thinking या फिर out of the box thinking क्या होती है आपकी, अपसारी चिंतन या पार्श्व चिंतन ही होता है। देखिए साथियों, अभिसारी चिंतन का मतलब होता है केवल एक ही बिंदु पर केंद्रित होकर सोचना। इसका मतलब क्या है, एक ही बिंदु पर केंद्रित होकर सोचने का, जैसे मान लीजिए ये एक बिंदु है, एक कोई बात आई और इसके ऊपर अपने को सोचना है, तो सिर्फ इस बिंदु के ऊपर ही सोचना, एक ही बिंदु पर केंद्रित होकर सोचना ही क्या कहलाता है, अभिसारी चिंतन होता है। अब ये कार्य होता कैसे, जैसे नौ गुणा चार आप बता देंगे, नौ गुणा चार मैं आपको पूछूंगा तो आप क्या बताओगे, ये होता है छत्तीस, ठीक है, ये क्या होता है, छत्तीस होता है। तो नौ गुणा चार आपने सीधा बता दिया छत्तीस होता है, इसमें किसी प्रकार की किसी नई चीज़ को सोचने की आवश्यकता नहीं पड़ी, सीधे अपने अपन ने बता दिया, अपने को जो पॉइंट पूछा उसको पॉइंट टू पॉइंट अपन ने बता दिया, भाई नौ गुणा चार पूछा मैंने बता दिया छत्तीस होता है। लेकिन अपसारी चिंतन में क्या होता है, इसमें जो है चिंतन के अनेकों विकल्पों और विचारों के बारे में सोचा जाता है। जैसे जैसे ऐसी दो संख्याएं बताइए जिनका गुणनफल छत्तीस है। तो अब अपने को यहाँ पे देखिए साथियों क्या पूछा गया है कि ऐसी दो संख्याएं बताना बतानी है अपने को जिसका गुणनफल छत्तीस है, यानी ऐसी दो संख्या बताओ जिनको गुणा करने पर छत्तीस आए। तो यहाँ तो अपन ने नौ गुणा चार सीधा छत्तीस बताया, तो सोचना नहीं पड़ा, केवल इतना ही सोचना पड़ा कि नौ गुणा चार कितना होता है, वो तुरंत अपन ने बता दिया। तो ये तो हो गया भाई अभिसारी चिंतन। लेकिन छत्तीस को जो है अपन दो ऐसी संख्याओं में छत्तीस को तोड़ना है कि उनको गुणा करें तो छत्तीस आए। तो अब देखिए छत्तीस को मैं कैसे लिख सकता हूँ, छत्तीस को एक तो छत्तीस गुणा एक ही लिख सकता हूँ, छत्तीस गुणा एक हो जाएगा। फिर मैं अठारह गुणा दो भी लिख सकता हूँ, फिर इसको मैं क्या लिख सकता हूँ अपना बारह गुणा तीन भी लिख सकता हूँ, ठीक है, नौ गुणा चार भी लिख सकता हूँ, ठीक है। इस प्रकार से अपन जो छत्तीस को काफ़ी और छः गुणा छः भी अपन लिख सकते हैं, जैसा कि आप सब लोग जानते हो, छः गुणा छः भी अपन लिख सकते हैं। तो इतने प्रकार से जो है वो छत्तीस को तोड़ा जा सकता है। दो संख्याएं ऐसी अपन बताएं तो उसमें छत्तीस और एक का जोड़ा बता दिया, अठारह और दो का, बारह और तीन का, नौ और चार का, छः और छः का। तो ये अपने को यहाँ पे सोचना पड़ा कि यार कौन कौन सी ऐसी दो संख्याएं हो सकती हैं जिनको गुणा करने पर छत्तीस आए। तो ये जो सोचना है, अलग अलग प्रकार से सोचना कि हाँ ये दो संख्याएं भी हैं, छत्तीस और एक भी है, अठारह और दो भी है, नौ और चार भी है, अरे छः और छः भी है, बारह और तीन भी है। तो मतलब एक ही चीज़ के बारे में अलग अलग आइडियाज़ पैदा कर लेना कि हाँ छत्तीस को भी एक से गुणा करेंगे तो छत्तीस आएगा, एक तो ये आइडिया हो गया। दूसरा आइडिया अठारह को दो से गुणा करेंगे वो भी छत्तीस होगा। यानी यहाँ पे आइडिया के आधार पे बात की जाती है, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप समझे होंगे डाइवर्जेंट और convergent thinking को। Convergent thinking यानी अभिसारी चिंतन जो है वो केवल एक ही बिंदु पर केंद्रित होकर चिंतन करता है, यानी सीधा सीधा अपन उसका जवाब दे देते हैं, यानी कि ये तथ्यात्मक होता है एक प्रकार से, या फिर इसका दूसरा रूप बोल सकते हैं बद उत्तर प्रश्न इसमें होते हैं, यानी कि जिसका एक ही उत्तर हो, यानी कि तथ्यात्मक हो। जैसे नौ गुणा चार छत्तीस आएगा, सीधी सी बात है, अपन आराम से बता सकते हैं। दूसरा, भारत की राजधानी क्या है, तो नई दिल्ली है, तो ये भी तथ्य पर आधारित प्रश्न हो गया, यानी जिसमें सोचना ही नहीं पड़े बच्चे को, ऐसे तथ्यात्मक जो प्रश्न होते हैं वो सारे अभिसारी चिंतन वाले होते हैं। अपसारी चिंतन के लिए देखिए अनेक उत्तर इसके हो सकते हैं, मुक्त उत्तर प्रश्न होते हैं, तथ्यात्मक प्लस नया। जैसे भारत की राजधानी के बारे में आप अपने विचार बताइए, ऐसे बोल दे तो जाहिर सी ये बोल दे भारत की राजधानी के बारे में अपने विचार बताइए, तो वहाँ पे तथ्य तो क्या हो गया, नई दिल्ली भारत की राजधानी है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि भारत की राजधानी नई दिल्ली है। अब आगे लिखना स्टार्ट करेगा कि नई दिल्ली में लाल किला है, ये चीज़ें हैं, वो चीज़ें हैं, सारी चीज़ें बताना स्टार्ट करेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से मतलब अपसारी चिंतन को बढ़ावा मिलता है। तो ये सारे के सारे प्रश्न कौन से अपसारी चिंतन वाले हैं। फिर है बुद्धि का प्रयोग होता है अभिसारी चिंतन में। जो अभिसारी चिंतन है, कन्वर्जेंट जो थिंकिंग है, उसमें बच्चा किसका प्रयोग करता है, बुद्धि का प्रयोग करता है। और सृजनात्मकता का प्रयोग किसमें होता है, अपसारी चिंतन में। मतलब अपसारी चिंतन जब बच्चा करेगा यानी कि वो सृजनात्मक हो रहा है, वो नई नई चीज़ें देख रहा है कि हाँ इस चीज़ का उत्तर ये भी हो सकता है, इसको ऐसे भी किया जा सकता है, यानी कि एक ही प्रॉब्लम के कई सॉल्यूशन ढूंढता है बच्चा, ठीक है। प्रतिभाशाली बालक जब वो अभिसारी चिंतन करता है, जबकि सृजनात्मक बालक हमेशा अपसारी चिंतन करता है। अब कोई पूछ ले आपसे कि सृजनात्मक बालक क्या अभिसारी चिंतन भी करता है? बिल्कुल करता है। सृजनात्मक बालक अभिसारी और अपसारी दोनों चिंतन करता है, लेकिन अपने को ये जरूर ध्यान में रखना है कि सृजनात्मक बालक की एक विशेषता क्या है कि वो अपसारी चिंतन भी करता है। अभिसारी चिंतन एक विशेषता क्यों नहीं है? क्योंकि वो तो जो प्रतिभाशाली बालक भी करता है। तो डिफरेंस यहाँ पे दिया गया है, ठीक है साथियों। आगे देखिए, तथ्यों का उपयोग जो है वो अभिसारी चिंतन में होता है, जबकि नए नए आइडियाज़ का उपयोग होता है अपसारी चिंतन में। इसको एक डायग्राम से भी अपन देख सकते हैं साथियों।
देखिए ये रहा एक डायग्राम, इसमें convergent thinking यानी अभिसारी चिंतन, इसमें सिर्फ फैक्ट के ऊपर बात की जाती है। कोई भी प्रश्न आया, भारत की राजधानी क्या है, दिल्ली, ठीक है, राजस्थान की राजधानी क्या है, जयपुर, बिल्कुल फैक्ट टू फैक्ट जवाब दिए जाते हैं। जबकि Divergent thinking यानी कि अपसारी चिंतन में एक जो प्रॉब्लम है उसके कई आइडियाज, उसके सॉल्यूशन के कई आइडिया व्यक्ति देता है, तो ये हो गई Divergent thinking. ठीक है, कि भाई अपने पास ये समस्या है तो इस समस्या को किस प्रकार से हल किया जा सकता है। अब गणित का कोई प्रश्न है, उसको एक ही प्रश्न को चार तरीकों से मैं करके अगर बताता हूँ तो वो Divergent thinking के अंदर ही आएगा। ठीक है साथियों, अलग अलग आइडियाज, ये होता है Divergent thinking. और हमेशा अपसारी चिंतन को ही, Divergent thinking को ही, आउट ऑफ द बॉक्स सोचने को ही बढ़ावा दिया जाना चाहिए। ठीक है साथियों, उम्मीद है इतनी बातें बिल्कुल आराम से आपको समझ आई होंगी। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं कि प्रतिभाशाली बालक और सृजनात्मक बालक में अंतर क्या है। देखिए साथियों, ये आपके सिलेबस में इतना सारा टॉपिक है नहीं, लेकिन फिर भी पढ़ा रहा हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट है ये। देखिए, यह आवश्यक नहीं है कि प्रत्येक प्रतिभाशाली बालक सृजनात्मक हो। क्यों आवश्यक नहीं है? क्योंकि प्रतिभाशाली बालक होने के लिए उसका आईक्यू 130 प्लस होना चाहिए, जबकि सृजनात्मक बालक होने के लिए उसका आईक्यू 110 या 120 हो या उससे थोड़ा अधिक भी हो तो भी काम चल जाएगा। यानी औसत से अधिक आईक्यू है तो वो सृजनात्मक बालक हो सकता है। मंद बुद्धि बालक कभी भी क्या नहीं हो सकते, सृजनात्मक बालक नहीं हो सकते। सामान्य से अधिक बुद्धि तो चाहिए। फिर है प्रतिभाशाली बालक अध्ययन में विशेष सफलता प्राप्त करते हैं, जबकि सृजनात्मक बालक अध्ययन में ज़्यादातर सामान्य ही रहते हैं, यानी कि कमज़ोर नहीं होते वो, क्यों सामान्य रहते हैं, वो ज़्यादा रटने पर बल नहीं देते, चीज़ों को समझते ज़्यादा हैं तो सामान्य रहते हैं। इंटेलिजेंट भी होते हैं काफ़ी सारे लोग, लेकिन ज़्यादातर सामान्य होते हैं सृजनात्मक बालक। सृजनात्मकता क्या है? देखिए, विद्यमान अपने पास कोई भी पुरानी वस्तु या चीज़ जो भी है उससे कोई नई वस्तु बना लेना जिससे अपन नए कार्य को अपन कर सकें उस वस्तु से, तो वही होती है सृजनात्मकता। और देखिए, अपसारी व अभिसारी चिंतन शब्दों का सबसे पहले जो प्रयोग है वो गिलफोर्ड के द्वारा किया गया। देखिए साथियों, मैंने आपको बताया था सृजनात्मकता का टॉपिक जब मैंने आपको पढ़ाया तब मैंने आपको ये बताया था कि गिलफोर्ड ने जो वो पांच व्यापार बताए हैं आपकी सृजनात्मकता के, जिसमें एक तो ज्ञान था, एक आपका बोध था, ठीक है, एक स्मृति थी, तीन तो ये थे, और एक था केंद्राभिमुख चिंतन, केंद्राभिमुख चिंतन। तो केंद्राभिमुख यानी केंद्र की ओर, यानी कि अभिसारी चिंतन, केंद्राभिमुख यानी केंद्र से अलग यानी अपसारी चिंतन। तो ये वहाँ पे पांच व्यापारों में केंद्राभिमुख और केंद्राभिमुख की जगह आप अभिसारी चिंतन और अपसारी चिंतन भी कर सकते हो। तो अपसारी और अभिसारी चिंतन शब्दों का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? गिलफोर्ड ने किया था। ये ध्यान में रखना आपको, इंपॉर्टेंट है। अब 2011 की आरटेट में एक प्रश्न आया था कि सृजनात्मक बालक जो वो सृजनात्मक बालक किस चीज़ को काम में लेते हैं, या फिर अभिसारी चिंतन किस का के लिए किस चीज़ को काम में लिया जाता है, बुद्धि को, सृजनात्मकता को, बुद्धि व सृजनात्मकता को, या इनमें से कोई नहीं। तो साथियों वहाँ पे उत्तर जो बोर्ड ने माना वो सृजनात्मकता माना है, जबकि इसका सही उत्तर होना चाहिए बुद्धि। ठीक है, तो इसके ऊपर आप कमेंट बॉक्स में डालिएगा अगर आप लोगों को पता हो इसके बारे में ज़्यादा। बाकी जिस अपन ने जो मैटर पढ़ा है, जो ऑथेंटिक मैटर है, उस हिसाब से उस प्रश्न का आंसर जो है वो होना चाहिए आपका बुद्धि, क्योंकि बुद्धि का प्रयोग होता है अभिसारी चिंतन में, न कि आपका सृजनात्मकता का होता है। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है और देखना है, उस प्रश्न का उत्तर देखना है, उस प्रश्न को चेक आपको करना है और कमेंट बॉक्स में उस चीज़ के लिए आप अपने विचार डाल सकते हैं कि आप उसके बारे में क्या सोचते हैं। ठीक है साथियों, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको समझ आई होंगी। अभिसारी चिंतन, अपसारी चिंतन क्या है क्या नहीं है, इस बारे में और कोई समस्या आपको नहीं रही होगी। ठीक है साथियों, मिलेंगे अगले वीडियो में इसी प्रकार के एक और नए टॉपिक के साथ। और साथियों अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया हमारा वीडियो, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और दूसरी बात, वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक भी करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, जिससे वो लोग भी हमसे जुड़ें और वो भी बेनिफिट इस चीज़ का उठाएं। यूनिट नंबर चार जो है इसी के साथ कंप्लीट होती है। अब कल यूनिट नंबर चार का एक टेस्ट मैं आपका लूँगा, जिसमें पंद्रह बीस प्रश्न होंगे पूरी यूनिट नंबर चार से, तो वो टेस्ट भी आपको देना है। फिर यूनिट नंबर पाँच अपन जल्द ही स्टार्ट करेंगे। ठीक है साथियों, मिलेंगे अगले वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम।